ओके एलो फ्रेंट कैसे हो आप सब मैं हूँ विशी और आप देख रहें बाउन टू इन्वेश यूट्यूब चैनल ये दोडने वाला गोड़ा है लॉंग टम में माला माल कर देगा चलिए जानते कौन सा इस टोक है क्या इसके फंडामेंटल है क्या इसके टेकनिकल लेवल ह और अभी तक आपने अमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजे इसे ही वीडियो हम हर रोज अर दिन लेते आते और जो बाजू में घंटे वाला बटने उससे जरूर दबा दीजे जिसको आपको अमारे नोटिपिकिसन सबसे पहले म जाए गुट कॉलिटी के या श्टोक के गुट कॉलिटी बाई मैनेजमेंट रिस ग्रोथ एंड कैपितल स्टक्चर फो लॉंग टर्म इंवेस्टम आप इसकी सेल्स ग्रोथ देख लिजे 5.47 परसंट आप इसकी इबी आई टी ग्रोथ देख लिजे 21.69 परसंट अप इसकी net debt to equity ratio देख लिजे 0.47, आप इसके place sell देख लिए 0, मतलब company में कोई भी अपना stock गिरवी नहीं रखा है, अब हम इसके valuation के बारे में बात करेंगे very expensive valuation पे अभी trade करा है, 14 value 936 के उपर होगी, यह इसको very expensive valuation पे डालेगा, आप इसकी P ratio देख लिजे 20.54, आप इसकी EBIT to EBITDA ratio देख लिजे 11.99%, आप इसकी ROCE देख लिजे 10.85%, आप इसकी ROE देख लिजे 10.23%, अब हम इसके quarterly result के बारे में बात करेंगे, आप इसकी net sales देख लिजे, पिछले quarter से इस quarter में 10.05% के एक downside देखने को हमें मिली है, आप इसकी net profit देख लिजे, पिछले quarter से इस quarter में 1.08% की upside देखने को मिली है, जोकि एक अच्छी बात है, आप इसमें operating profit margin देख लिजे, जिसमें भी 1.08% की upside देखने को हमें मिली है, अब अब इसके annual result के बारे में बात करेंगे, आप इसमें net sales देख लिजे, 44.59% की एक upside देखने को हमें मिली है, आप इसकी क्या है के net profit देख लिजे, जिसमें भी पिछले year से each year में 9.74% की एक upside देखने को मिली है, आप इसके operating profit margin देख लिजे, जिसमें क्या है कि पिछले यर से इस यर में 1.43% की डाउन सेट देखने को मिली है अब हम इस कंपनी के सेर ओल्डिंग पेटन के बारे में बात करेंगे प्रोमोटर के पास 47.27% की इससेदारी रख्की हुई है आप इसमें क्या है कि FIS के ओल्डिंग देख लिजिए जिसमें 24.39% के ओल्डिंग FIS के पास है आप इसमें mutual fund के ओल्डिंग देख लिजिए जिसमें 4.48% में mutual fund के पास है आप इसमें plate share देख लिए कोई अपना गिर्वी नहीं रखा इस company ने चले जानते हैं कौन सी यह company है अब तक हम बात करें ते रिलाइस इंडस्ट्री में बारे में यह अपनी इंडस्ट्री में है कि यह long term में आपको इसमें बड़ी opportunity मिल सकती है अगर आपने एक सही लेवल पर buy किया तो चले जानते है कौन से लेवल पर इसे buy करना है और अभी तक आपने हमारी इस चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर लिजिए और जो घंटे वाला बटन है उसे भी दबा दीजिए औ और आपको भी किसी stock के बारे में query हो तो आप हमें comment box में comment करके बता सकते हैं अब हम आ चुक है relax industry के चार्ट के उपर आप देख लेजिए यह आपको uptrend में चाप दिखाई दे रहा होगा आप देख लेजिए जो इसकी support trend line है उस पर यह support लेता है मैं इसके पिछले बाहर भ करके आज आगे निकल गया तो मेरे को इसका जो buying zone बनता है वह 1275 से लेके 1200 तक बनता है लेकिन जो मेरे personally जो इसको level मानता है वह 1250 के आजपास मेरे को कहीं मिल जाए तो मैं इसमें buying जरूर करूंगा और अभी तक आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर लीजे ऐस आपने next वीडियो में तब तक के लिए टटा गुटबाई जय इन